मैं मेजिकल फैमिली, हो आई हूँ, वेलकम बैक टो माई चैनल सो मैं फिर से आपके साथ एक सकसे स्टोरी लेके आई हूँ ये सकसे स्टोरी है, इंस्टेंट थाट की उन्होंने उससे टाइम थाट क्रियेट करा और उससे समय ही मेनिफिस्ट भी हो गया बहुत ज़्यादा मिरेकल सकसे स्टोरी है सो लेट स्टाट मैं और मेरी मॉम मॉल गए थे और मैं कैफे जाना चाहती थी बट मेरी मॉम उस दिन बहुत ज़्यादा बिजी थी तो मैंने अफिर्म करा, उनकी अफिर्मिशन है आगे अफिर्मिशन है, we would go to a cafe इन्होंने future में लिया है we would go to a cafe और मेरा दिमाग बोला देखो जब हम कुछ भी अफिर्म करते हैं तीक है, manifest करने के लिए हम अफिर्म करते हैं हमारा जो दिमाग है वो भी question put up करता है वैसा ही, इनकी success story में है जैसे इन्होंने affirmation दी कि we would go to a cafe तो आगे लिखती है, मेरा दिमाग बोला आपकी mom ने बोला है कि वो busy है सो यही नहीं हो सकता जिनके जो thoughts थे, दिमाग से निकले कि हाँ, आपकी mom ने बोला है कि वो बहुत ज़्यादा busy है सो यह नहीं हो सकता तो मैंने बोला कि यह already हो गया है 4D में और यही reality है सो अभी मैं कैफे में mom के साथ बैठी हूँ 4D में रहो, 4D ही real reality है सो यह success story बहुत ज़्यादा miracle है कि यहाँ पे हमने पते क्या सिखा है यहाँ पे हमने यह सिखा है कि जब हम कुछ भी manifest करते हैं उस समय हम manifestation के दुरान हमें wrong thoughts आते हैं हमें ऐसे thoughts आते हैं जो हमारी manifestations को रोकते हैं वही इनके साथ हुआ इन्होंने सोचा कि मैं अपनी mom के साथ cafe जा रही हूँ जाओंगी ठीक है इन्होंने future में सोचा we would go to cafe बट उसे समय इनके दिमाग में ने thought create करा कि आपकी mom busy है तो यह नहीं हो सकता तो इन्होंने instant अपने जो दिमाग में thought आया था ना उसे cut करा और बोला कि यह 4 day में हो चुका है तो यह reality हो गई है वही हमें सीखना है कि जब हम कुछ भी manifest करते हैं अगर हमें कुछ वैसा ही thought आता है तो हमें उस thought को क्या बोलना है कि वह 4 day में हो गया है या 4 day में हो रहा है 4 day ही मेरी reality है चीक है मुझे पता है अगर 4 day में हो गया तो वह हमारी life में भी हो गया सो बहुत ही miracle success story है अगर आप भी instant किसी चीज का result चाहते हो आप इस space पे इस success story जैसा ही result manifest कर सकते हो तो लगे रहो न अपने wishes को complete करने में starting अगर विलीब नहीं हो पा रहा है तो आप छोटी चीज़ों से start करो जैसे cup of tea sorry cup of tea flour chocolate, toffee या something कुछ flower किसी भी color का ऐसी चीज़ों से start करो जब आप इस दिन सब चीज़ों में से manifest करना शुरू कर दोगे ना तो आपका बिलीब बहुत ज़ादा बढ़ना start हो जाएगा और आप easy way में अपनी हर manifestation अपनी हर desire को complete कर लोगे so लगे रहो negative भी सोचना है तो आज से positive सोचना शुरू करो ये सोचो के हमारी जिन्दगी बगलने वाली है so negative तो word हमारी life से cut है हमने उसे बेज दिया कहीं पे ठीक है? वो अभी हमारी life में नहीं है अभी सिर्फ positive है हमारे सपने है positive way में रहकर positive way में बोल कर हम अपने सबी सपनों को अपनी जिन्दगी को अच्छी से जिएंगे so thank you so much for your beautiful sport thank you thank you thank you